और कई बार अच्छी फील्डिंग करने से दबाव भी बल्लेबाजों पर पड़ता है और गेंदबाजों के भी हौसले और बुलंद हो जाते हैं।
Mohanlal बिल्कुल एक बड़े भाई जैसे हैं और बड़े भाई से याद आया कि big brother foundation जो है वो हर रन के लिए 1000 रुपए डोनेट करती है इस XXX energy drink celebrity cricket league powered by Parle 2020 cookies में। अब देखना है कि अब जब पावरप्ले के ओवर्स खत्म हो जाएंगे उसके बाद किस तरीके से गेंदबाजी करती है VeerMarathi की टीम। उपेंद्र लिमाय आए हैं नए गेंदबाज,
गेंदबाजी में बदलाव हुआ है, उपेंद्र लिमाए और स्कूप किया है, दिल स्कूप करने की कोशिश, लेकिन यहां पर तो अपना विकेट ही गंवाने वाले थे।
कुछ ऐसे ही करतब करने पड़ेंगे यहाँ पे KeralaStrikers को अपने रन रेट के जो फिलहाल हाल है उसमें इजाफा के लिए।
देवायन इनको कॉपी ना करे तो ही बेहतर है, मुंह के बल गिरेंगे। बहुत ही फिट है ये। बड़ा शॉट खेला और इस बार गैप में भी बहुत ही बेहतरीन फील्डिंग। इस बार फील्डर ने साथ दिया गेंदबाज का, 2 रन बचाए अपनी टीम के लिए।
अभी जिन मोहतरमा को हमने देखा वो कुछ महीने पहले कबड्डी लीग का भी हिस्सा थी, उसमें भी बहुत कमाल का काम करती थी, लेकिन यहाँ पे बेहतरीन कैच, फील्डर्स को बैकअप करना पड़ेगा, इसी की बात कर रहे थे और वही किया है यहाँ पे कप्तान ने। बेहतरीन कैच पकड़ा है RiteishDeshmukh ने और वो बेशकीमती विकेट जिसकी तलाश थी आखिरकार मिली गई VeerMarathi को।
यहाँ पर छोटी गेंद थी, खराब गेंद थी, लेकिन अपना विकेट गवा बैठे कप्तान। इस बार फिर से अच्छा कैच पकड़ा, आगे से नेतृत्व कर रहे हैं RiteishDeshmukh को। पहला झटका लगा यहाँ पर केरल की टीम को। नंद कुमार आउट हुए 17 पर 43 एक विकेट के नुकसान पर।
बड़ा विकेट मिला है VeerMarathi को, क्योंकि अर्जुन नंद कुमार ने पिछले मुकाबले में 83 रन बनाए थे, तो उनका विकेट बहुत बहुत कीमती था। नए बल्लेबाज इसी बीच आए हैं सुरेश नायर, जिन्होंने काफी किफायती गेंदबाजी की थी आज के मुकाबले में, लेकिन अब बल्ले के साथ अपना जादू दिखाना पड़ेगा। अच्छा ओवर चल रहा है, सिर्फ 5 रन गए हैं फिलहाल और एक बहुमूल्य विकेट भी मिला है। वो ओपनिंग पार्टनरशिप जिसके गिरने के बाद थोड़ी सी मायूसी छाई है KeralaStrikers के खेमे में। फिर से एक हवाई शॉट, लेकिन इस बार गैप में 4 रन मिल सकते हैं, 4 रन ही मिलेंगे। ओवर की समाप्ति 48 पे 1।
Fabulous shot, 4 runs for KeralaStrikers. After 7 overs, KeralaStrikers 48 for 1.
7 over के बाद 48 पर 1 KeralaStrikers. Required run rate 9 के ऊपर। ये ओवर की अंतिम गेम थी और अक्सर हमने देखा है कि किए कराए पर पानी फेर देते। शुरुआत बहुत अच्छी की थी लेकिन उसके बाद अंतिम गेम पर चौका पड़ा। आगे का हाल दबान
Strikers 48 for 1.
इनको तो बहुत उत्तेजित कर दिया है, बहुत खुश कर दिया है। 7 ओवर के बाद 48 पे 1, यानी करंट रन रेट 6.86, आवश्यकता है 9.15 की। Left arm spin Ankush Chaudhary अब वापस आते हुए, पहला ओवर उन्होंने फेंका था जब पावर प्लेस चल रहे थे, अब बिल्कुल अलग परिस्थिति, थोड़ा सा कवर ज्यादा मिलेगा और इसी वजह से स्पिनर के पास ज्यादा नियंत्रण भी रहता है।
एक बार फिर से देखते हैं। हवा में खेला था लेकिन वहां पर कोई फील्डर था नहीं, आउटफील्ड काफी तेज।
और ये भी बहुत बहुत तेज और फुर्तीली, ये देखिए क्या कलाबाजियां।
राजीव का एक अजीब टशन है, लेकिन अच्छा टशन है और बहुत ही कारगर साबित होता हुआ। 27 पर खेल रहे हैं और 50 रन भी यहाँ पर पूरे हो गए केरल की टीम के।
दिवांग राजीव विकेट कीपर भी हैं इस टीम के और अक्सर देखा गया, इस गेंद के बाद बात करेंगे। यहाँ पे एक रन तो आसानी से मिलेगा, शायद दो भी मिल जाएं या दूसरे के लिए वापस आ जाएंगे। तो विकेट कीपर्स अपने आप में एक बहुत खास कैरेक्टर होते हैं। आपने कई विकेट कीपर्स के साथ खेला होगा, कुछ उनके अनोखी चीजें बताइए।
थैंकलेस जॉब होता है, कड़ी मेहनत करनी पड़ती है उन्हें और सारा दिन जब आप बढ़िया कीपिंग करते हैं, लेकिन एक अहम और महत्वपूर्ण कैच अगर गिरा देते हैं तो सारा दोष आपका बन जाता है। तो और यहाँ पर मौका नहीं गवाया जिसके बारे में बात कर रहे थे, लेकिन इस बार चूक नहीं हुई और लग रहा है कि दूसरा झटका लगेगा। हालांकि वाइड था, लेकिन उससे अहम होगा तीसरे अंपायर का निर्णय।
बहुत बहुत बड़ा एक विकेट यहाँ पे मिल सकता है और अंकुश चौधरी की यही खासियत है, काफी एक्यूरेट गेंदबाजी करते हैं। हालांकि यहाँ पे जिस तरीके से उन्होंने चकाया वो ये था कि down the leg side Suresh Nair बहुत जल्दी कमिट कर चुके थे, काफी आगे चल चुके थे और उसके बाद जी हाँ बड़े आसानी से यहाँ पे एक स्टंपिंग।
हरा बटन दबने वाला है और यहाँ पर वापस जाना होगा सुरेश नायर को। दूसरा झटका लगा यहाँ पर, सुरेश नायर वापस पवेलियन की ओर अग्रसर हो रहे। 4 रन बनाए केरल, 53 2 विकेट के नुकसान पर।
नए बल्लेबाज आए हैं आसिफ अली और उन्हें क्रीज में आना पड़ा है क्योंकि थोड़ी देर पहले देवांग और मैं ये डिस्कस कर रहे थे कि विकेट कीपिंग एक थैंकलेस जॉब है और आज राजेश श्रृंगारपुरे एक मेकशिफ्ट जॉब कर रहे हैं देवांग, तो और भी ज्यादा क्रेडिटेबल।
और ये वास्तव में उतना आसान नहीं होता है, लेकिन बढ़िया तरीके से गेंद को पकड़ा, काफी नीची थी और उसके साथ ही बहुत ही चुस्त कीपिंग का मुजाहिरा वहां पर देखने को मिला हमें। लेकिन यहाँ केरल की टीम वापस बैकफुट पर चली गई। दो जल्दी विकेट गंवा दिए, पार्टनरशिप की आवश्यकता थी और इनकी गंभीरता से साफ पता चल रहा है केरल कितने दबाव में है।
और चूंकि पावर प्ले इसका उतना फायदा नहीं उठाया था इसलिए दबाव बना ही रहेगा बल्लेबाजी क्रम पे। यहाँ पे एक अच्छा शॉट और बहुत खराब फील्डिंग, 4 रन मुफ्त के दे दिए।
That's a great shot and 4 runs for Kerala Strikers.
over की समाप्ति 57 पे 2।
After 8 overs, Kerala Strikers 57 runs.